नमस्कार साथियों, Alpha to beta classes में आप सभी का स्वागत है। और साथियों, आज इस शॉर्ट वीडियो की सीरीज़ में हम Shifting Method को डिस्कस कर रहे होंगे। इससे पहले ऑलरेडी हम डिजिटल सम के बारे में या डिजिट सम के बारे में आपको बता चुके हैं, उसकी वीडियो जो है चैनल पर अपलोड हो चुकी है। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखे तो उसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ इस पर्टिकुलर सीरीज़ में साथियों मैं आपको Shifting Method तो बताऊंगा ही बताऊंगा, उसके साथ आपको कॉन्सेप्ट प्लस उसके कुछ रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं उनको हम रियल टाइम सॉल्व करेंगे, ठीक है, ताकि आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक की बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो पाए। स्टार्ट करने से पहले साथियों, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा ऑफिशियल हैंडल है Alpha to beta classes. कोई भी आपका डाउट है तो उसको आप इस पर्टिकुलर चैनल पर पोस्ट कर सकते हैं या फिर आप हमें डीएम कर सकते हैं। आपको इंस्टाग्राम आईडी दिख रही होगी ऊपर अपनी स्क्रीन पे, तो वहाँ पर आप हमें डीएम कर सकते हैं। क्विज क्विजेस के लिए आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है जी। आगे बढ़ेंगे और साथ ही ये कुछ वीडियोज़ हैं जो कि हमारे चैनल पर डल चुकी हैं। पॉलिटी की अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है, इसको आप चेकआउट कर सकते हैं इस सीरीज़ को। कंप्यूटर की अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसको आप अलग से देख सकते हैं। सी एच एस एल में अब की बार जो हुआ था उसमें जो बेस्ट क्वेश्चंस पूछे गए थे उनकी एक अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। रीजनिंग के ये लॉजिकल रीजनिंग की अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो उसको भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और बेस्ट एक्सपेक्टेड पेपर जो है इनकी सीरीज़ भी मैं ला रहा हूँ, तो उनको भी आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे साथियों, देखो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये जो Shifting Method होता है ना, ये कहाँ कहाँ पर इसका यूज़ होता है। तो सबसे पहले इसका यूज़ होता है time speed and distance के, और एक स्पेसिफिक इसका यूज़ होता है बोट एंड स्ट्रीम के जो क्वेश्चंस होते हैं वहाँ पर, ठीक है। और कुछ इसका यूज़ हम देखेंगे time and work के क्वेश्चनों में भी, ठीक है जी। तो आगे बढ़ेंगे, सबसे पहली एप्लीकेशन देखेंगे हम इसकी time speed and distance की, ठीक है। तो आप क्वेश्चन पढ़ो। क्वेश्चन जो है साथियों वो मैंने इंग्लिश में लिखा है, इसकी एक्सप्लेनेशन मैं हिंदी में दूंगा आपको, इसको हिंदी में भी ट्रांसलेट करूंगा मैं आपके लिए। तो क्वेश्चन देखो, इसमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक आदमी है जो कि 450 किलोमीटर को कुछ डिस्टेंस वो कार से ट्रेवल करता है और कुछ दूरी वो ट्रेन से ट्रेवल करता है। उसको 8 घंटे और 40 मिनट का समय लगता है यदि वो ट्रेन से 240 किलोमीटर जाए और बचा हुआ डिस्टेंस जो है वो कार से जाए, और उसको कुल में 20 मिनट ज़्यादा लगता है, मतलब उसको 9 घंटे लग रहे हैं अगर वो 180 किलोमीटर ट्रेन से जा रहा है और बचा हुआ डिस्टेंस जो है, बचा बची हुई जो दूरी है वो कार से जा रहा है। तो आपसे पूछ रहा है स्पीड ऑफ कार बताओ। तो मैं आपसे ये कहता हूँ कि यहाँ पर अगर मैं कार बोलूँ और ये ट्रेन है और यहाँ पर मैं लिखूँ कि टाइम, समय कितना लग रहा है उसको कुल, तो आप एक बात बताओ, कार पहले केस में कार से कितना डिस्टेंस चला गया है, 240 किलोमीटर तो ट्रेन से गया हूँ मैं, तो बचा हुआ डिस्टेंस 210 किलोमीटर मैं किससे गया हूँ, कार से। यहाँ पर मुझे समय लग रहा है 8 घंटे और 40 मिनट, ठीक है जी। अब यहाँ पर देखो, इसने बोला है दूसरे केस में उसको 20 मिनट ज़्यादा लग रहे हैं, मतलब यहाँ पर उसको 9 घंटे लग रहे हैं।
तो यहाँ पर डिस्टेंस कार से कितना चला गया होगा, तो 180 किलोमीटर तो मैं ट्रेन से जा रहा हूँ, तो बचा हुआ distance that is 270 kilometre में जा रहा हूँ कार से। तो यहाँ पर आप एक बात बताओ, अगर मैं कार को 60 किलोमीटर एक्स्ट्रा देता हूँ या फिर कार को मैं 60 किलोमीटर एक्स्ट्रा चलवाता हूँ और उतनी रिलेटिव डिस्टेंस से ट्रेन कम चलेगी, क्योंकि नेट डिस्टेंस तो सेम है साथियों। तो अब एक बात बताओ, 60 किलोमीटर ट्रेन कार को एक्स्ट्रा चलाया जाता है, कार को 60 किलोमीटर एक्स्ट्रा चलाया जाता है, तो वहाँ पर समय में मुझे कितना चेंज देखने को मिलता है? समय में 20 मिनट ज़्यादा एक्स्ट्रा लगते हैं मुझे, ठीक है, 20 मिनट मुझे ज़्यादा लग रही है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि भाई इस केस में यहाँ पर अगर मैं खड़ा हूँ तो कार ने 270 किलोमीटर तो ट्रैवल कर ही लिया है ना, पूरा डिस्टेंस अगर उसको चलवाना है तो उससे 180 किलोमीटर और चलवा दो, ठीक है, तो वो पूरा 450 चल लेगी। तो यहाँ से मैं एक चीज़ देख लूँगा कि 450 में वो कितना टाइम लेगी, ठीक है। तो आप एक बात बताओ, अगर यहाँ पर मैं 180 किलोमीटर ज़्यादा चलवाऊंगा तो समय में मुझे कितना गैप दिख रहा है? अगर 60 किलोमीटर एक्स्ट्रा चलवाया जाता है तो वहाँ पर 20 मिनट लगते हैं, मतलब इस दूरी का एक तिहाई टाइम जो है बढ़ रहा है। तो यहाँ पर 180 है तो यहाँ पर टाइम जो बढ़ेगा वो 60 मिनट बढ़ जाएगा, इसका एक तिहाई, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर 450 किलोमीटर को ट्रैवल करने के लिए समय कितना लगेगा? समय लगेगा 10 घंटे, ठीक है। तो जो कार है वो 450 किलोमीटर को 10 घंटे में ट्रैवल करेगी, मतलब एक घंटे में वो जाएगी 45 किलोमीटर, और यही स्पीड होती है आपकी, ऑप्शन बी। आगे बढ़ेंगे, इस सवाल को देखो आप। अब साथियों इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन को आपको यहाँ पर वीडियो पोज करनी है। अब मैंने एक टाइप आपको बता दिया ना, इसको आपको खुद प्रैक्टिस करना है, ठीक है। खुद प्रैक्टिस करने के बाद आपको आपको सॉल्यूशन को मैच करना है, इससे आप बेहतर अंडरस्टैंड कर पाओगे। अब देखो क्वेश्चन में दिया गया है कोई आदमी है जो कि 240 किलोमीटर को चलता है, कुछ दूरी वो ट्रेन से चलता है और कुछ दूरी वो बस से चलता है। अगर वो उसको साढ़े तीन घंटे का समय लगता है अगर वो 150 किलोमीटर ट्रेन से जाए और बचा हुआ डिस्टेंस वो बस से जाए। मतलब अगर मैं बोलता हूँ कि ये ट्रेन है, ये बस है और यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ समय, मतलब टाइम। तो साथियों एक बात बताओ, पहले केस में वो ट्रेन से कितना गया है? 150 किलोमीटर, और बस से बचा हुआ डिस्टेंस मतलब 90 किलोमीटर, तो यहाँ पर समय लगा तीन घंटे तीस मिनट। दूसरे केस में इसने बोला है कि अगर वो 140 किलोमीटर बस से जाए, बचा हुआ distance that is 100 kilometre वो जाएगा ट्रेन ट्रेन से, तो यहाँ पर समय जो लगेगा ही टेक्स तीन घंटा एंड दो बटा तीन आवर्स, तो तीन घंटे और दो बटा तीन आवर्स में कितने मिनट्स हो जाएंगे, तो इसमें हो जाएंगे चालीस मिनट, ठीक है। आपसे पूछा है what is the speed of train, train की स्पीड बतानी है। तो मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं इस केस पे खड़ा हूँ और मैं बोलता हूँ कि मैंने ट्रेन को एक्स्ट्रा पचास किलोमीटर दिया, ठीक है, अगर मैं ट्रेन को एक्स्ट्रा पचास किलोमीटर चलवा रहा हूँ तो समय में मुझे कितना चेंज देखने को मिल रहा है? भाई समय आपका जो है ना दस मिनट से कम हो जा रहा है, ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि सौ किलोमीटर तो चल ही चुकी है ना, बचा हुआ टोटल डिस्टेंस दो सौ चालीस था, तो इसको एक सौ चालीस किलोमीटर और चलवा दो, ठीक है। तो आप ये पूरा डिस्टेंस चल लेगी। तो 140 किलोमीटर जब मैं इसको ज़्यादा चलवाऊंगा तो मेरे को जो समय लग रहा होगा, समय कितना कम लग रहा होगा। अब देखो इसका वन फिफ्थ जो टाइम है ना वो लग रहा है, उतना कम हो जा रहा है। तो 140 का वन फिफ्थ कितना होगा, ठीक है, इसका डबल कर दो चौदह का, चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस मिनट कम हो जाएंगे। तो अट्ठाईस मिनट जब कम होंगे तो 240 किलोमीटर को ट्रेन ने कितनी देर में कवर किया होगा, तीन घंटे और बारह मिनट, बारह मिनट मतलब एक बटा पाँच घंटा। तो ये हो जाएगा पंद्रह और एक सोलह, सोलह बटा पाँच घंटा। यहाँ से अगर मैं काटूंगा तो सोलह से ये कटेगा पंद्रह पे, पंद्रह पंचे पिचहत्तर, पिचहत्तर किलोमीटर पर आवर, एक घंटे में पिचहत्तर किलोमीटर जाएगी, ऑप्शन बी। इस सवाल को देखो, इसमें बोला गया है एक 400 किलोमीटर के डिस्टेंस को दो फेज़ में कवर किया जाता है। पहले फेज़ में 100 किलोमीटर कार से जा रहे हैं और बचा हुआ डिस्टेंस बस से जा रहे हैं, तो ऐसा करने पर छः घंटे लग रहे हैं। दूसरे केस में डेढ़ सौ किलोमीटर मोर, ध्यान देना ये मोर लिखा हुआ है, तो अगर मैं बोलता हूँ कि ये मेरी कार है, ठीक है, ये मेरी बस है और यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं टाइम, तो कार को कितना लग रहा है, कार को अगर मैं सौ किलोमीटर चलवा रहा हूँ, ठीक है, और बस को बचा हुआ डिस्टेंस that is तीन सौ किलोमीटर, तो यहाँ पर छः घंटे लग रहे हैं। दूसरे केस में मैंने बोला डेढ़ सौ kilometre more is covered by car, मतलब यहाँ पर ढाई सौ किलोमीटर ट्रैवल करेगी कार, ठीक है जी, और बचा हुआ डिस्टेंस that is डेढ़ सौ किलोमीटर कौन कवर कर रही होगी, डेढ़ सौ किलोमीटर कवर कर रही होगी आपकी बस, ठीक है। तो यहाँ पर साठ मिनट कम लग रहे हैं, साठ मिनट कम लग रहे हैं मतलब एक घंटा कम लग रहा है, पहले छः घंटे लग रहे थे तो अब पाँच घंटे लगेंगे। आपसे पूछा जा रहा है find the speed of car, find speed of car is how much greater than bus. आपको दोनों की स्पीड का डिफरेंस पूछा है। तो आप मेरे को एक बात बताओ कि यहाँ पर अगर मैं कार को डेढ़ सौ किलोमीटर ज़्यादा ट्रैवल कराता हूँ तो समय में कितना चेंज देखने को मिलता है, एक घंटा कम देखने को मिलता है। अब ढाई सौ किलोमीटर तो ये चल ही चुकी है ना, आप इससे डेढ़ सौ किलोमीटर और चलवा दो, ठीक है, डेढ़ सौ किलोमीटर और चलवा देंगे तो ये पूरा डिस्टेंस कवर कर लेगी चार सौ किलोमीटर का। तो जब डेढ़ सौ किलोमीटर एक्स्ट्रा चलवाऊंगा कार को तो एक घंटा कम हो जाएगा। तो मतलब इस बेस से, क्योंकि यहाँ पर मैं कंपेयर कर रहा हूँ ना, तो इस बेस से एक घंटा कम हो जाएगा। एक घंटा का मतलब चार घंटे। तो चार सौ किलोमीटर को अगर कोई बंदा चार घंटे में ट्रैवल कर रहा है तो उसकी स्पीड क्या रही होगी, तो कार की स्पीड रही होगी साथियों सौ किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अगर मुझे बस की स्पीड निकालनी है तो आप एक बात बताओ, अगर इस सौ को सौ से डिवाइड कर दिया जाए तो यहाँ पर समय कार को कितना लग रहा होगा, एक घंटा। तो बस का जो टाइम आ जाएगा ना कि बस ने तीन सौ किलोमीटर कितनी देर में किए होंगे, पाँच घंटे में, बस की स्पीड आ गई सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। दोनों का difference forty kilometre per hour, option B. अभी ये वो फेमस सवाल है साथियों, एक्सीडेंट वाला, जो ट्रेन का एक एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक है, और उसमें आपसे पूछता है कि कितना डिस्टेंस उसने पूरा चला है। तो इसमें भी आप शिफ्टिंग का यूज़ कर सकते हो अगर आपसे डिस्टेंस पूछा जा रहा है केवल, ठीक है। तो आप एक बात बताओ, इसने बोला है कि 200 किलोमीटर चलने के बाद एक ट्रेन का एक्सीडेंट होता है और उसकी स्पीड जो है उसकी एक्चुअल स्पीड का फोर फिफ्थ हो जाती है, और ऐसा करने पर वो अपने गंतव्य पर पैंतालीस मिनट देरी से पहुंचती है। अगर एक्सीडेंट 40 किलोमीटर आगे होता है तो ट्रेन केवल अपने गंतव्य पर 30 मिनट देरी से पहुंचेगी। तो ये 30 मिनट और पंद्रह पैंतालीस मिनट, इसमें 15 मिनट का डिफरेंस क्यों देखने को मिल रहा है साथियों, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे अभी।
देखो अगर ये मैं बनाता हूँ कि पूरी दूरी, कुल दूरी है ये, तो यहाँ पर मैं बोलता हूँ कि इसने 200 किलोमीटर ट्रैवल कर लिया, तो यहाँ पर इसका एक्सीडेंट हो गया मान लो, ठीक है। इस केस में, इस केस में साथियों वो 45 मिनट लेट हो रही है, ठीक है जी। और एक दूसरा केस मैं बनाता हूँ कि यहीं पर है ये ऐसे, और अब एक्सीडेंट यहाँ ना हो के यहाँ होता है, 40 किलोमीटर दूर होता है। तो यहाँ पर अगर एक्सीडेंट होता है तो वो कितने देरी से पहुँच रही है अपने गंतव्य पर, 30 मिनट देरी से पहुँच रही है, ठीक है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, 15 मिनट कैसे सेव हो गए? तो साथियों एक बात बताओ, ये जो पैच होगा ना, ये ट्रेन ने अपनी ओरिजिनल स्पीड से कवर किया होगा, तो यहाँ पर समय जो है इसने यहाँ पर बचा लिया, ये 15 मिनट का समय। तो अगर मैं बोलूँ आपको कि ये जो 40 किलोमीटर का डिस्टेंस है ना, ये जो 40 किलोमीटर का डिस्टेंस है, अगर यहाँ पर एक्सीडेंट होता है तो ट्रेन जो है 15 मिनट सेव कर लेती है, ठीक है। तो मैं ये बोलता हूँ अगर ये 15 मिनट सेव हो रहे हैं इस 40 किलोमीटर की वजह से, तो अगर 30 मिनट बाद में एक्सीडेंट कराऊँ साथियों, यहाँ से पॉइंट अगर एक्सीडेंट यहाँ हुआ है तो मैं बोलता हूँ कि 30 मिनट बाद अगर मैं एक्सीडेंट कराऊँ तो 30 मिनट बाद एक्सीडेंट कराऊँ मतलब मैं इस पॉइंट पे एक्सीडेंट करा रहा हूँ, तो 30 मिनट का मतलब क्या है साथियों कि अब वो 80 किलोमीटर बाद जो है एक्सीडेंट होगा उसका, मतलब यहाँ से 80 किलोमीटर बाद, मतलब इनडायरेक्टली मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि मैंने ये पूरा पैच निकाल लिया यहाँ से यहाँ का, जो कि कितना था 80 किलोमीटर, तो 80 ये 40 ये 120 और 200 ये 320 किलोमीटर, ऑप्शन डी। तो साथियों अभी तक जो हमने प्रॉब्लम्स देखी ना वो सारी किसकी थी, time speed and distance की थी, जो मैंने आपको पहला पार्ट बताया था। अब हम देखेंगे बोट एंड स्ट्रीम की, हालांकि टॉपिक ये इसी का ही है time speed and distance का, बट मैं इसको अलग कंसिडर कर रहा हूँ बोट एंड स्ट्रीम को। तो यहाँ पर आप देखो ये सवाल आपको दिया गया है कि एक बोट है जो कि 10 किलोमीटर अपस्ट्रीम जा सकती है, 20 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जा सकती है 7 घंटे में। तो मैंने लिखा अपस्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम और यहाँ मैंने लिखा टाइम, ठीक है। तो अगर वो 10 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाती है, 20 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है तो उसको लगते हैं 7 घंटे, ठीक है। और अगर वो 20 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाती है, 10 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है तो उसको लगते हैं 11 घंटे, ठीक है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है what is the speed of boat in still water. तो भाई बोट की स्पीड के लिए मुझे अपस्ट्रीम डाउन स्ट्रीम स्पीड पता होनी चाहिए। तो मैं आपको ये कहता हूँ कि अगर देखो टोटल डिस्टेंस 30 किलोमीटर का है, अगर यहाँ पर ये मैं इसको 10 किलोमीटर ज़्यादा ट्रैवल कर रहा हूँ अपस्ट्रीम स्पीड से, तो यहाँ पर समय में कितना देखने को मिल रहा है चेंज, समय मुझे 4 घंटे ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। तो मैं ये बोलता हूँ कि साहब आप एक काम करो कि आप ये 10 किलोमीटर और चलवा दो इससे, तो इसने पूरी दूरी, कुल दूरी तय कर ली होगी 30 किलोमीटर की। तो 30 किलोमीटर अपस्ट्रीम से ये कितनी देर में जाएगी, 4 घंटे जोड़ दो यहाँ पर, तो 4 घंटे में जब जोड़ूंगा तो ये जाएगा 15 घंटे, ठीक है। तो मतलब एक घंटे में वो 2 किलोमीटर जाएगी, तो 2 किलोमीटर पर आवर क्या जाएगी अपस्ट्रीम स्पीड। अब साथियों खुद बताओ भाई 2 kilometre per hour upstream speed है, अगर उसको मैं यहाँ पर रखूँगा तो 10 किलोमीटर को वो 5 घंटे में ट्रैवल कर लेगी, तो 20 किलोमीटर को ट्रेन, 20 किलोमीटर को बोट ने 2 घंटे में ट्रैवल किया होगा। ये चीज़ आपको समझ में आई कि भाई 2 को जब मैं इससे डिवाइड करूँगा तो 5 आएगा, 5 उधर जाके 2 बनाएगा, दो, दो घंटे में 20 किलोमीटर, एक घंटे में 10 किलोमीटर, तो 10 किलोमीटर पर आवर क्या आ गई डाउन स्ट्रीम स्पीड। अब बोट की स्पीड के लिए क्या करना होता है, इन दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड कर दो, तो 6 किलोमीटर, ऑप्शन डी, ठीक है जी।
ये क्वेश्चन देखो। अब साथियों हमारा बोट एंड स्ट्रीम वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया। अब हम बात करेंगे टाइम एंड वर्क की। टाइम एंड वर्क के किन किन क्वेश्चनों में ये लग सकता है। तो इस क्वेश्चन को देखो आप, इसमें आपसे बताया गया कि ए ने एक काम को करना शुरू किया और उस पर पाँच दिन तक काम किया और वो छोड़ के चला जाता है। तो बचा हुआ काम जो है बी कितने दिनों में ख़त्म कर देता है, सोलह दिनों में। अगर ए जो है आठ दिन तक काम करता है तो बी जो है बचा हुआ काम कितने दिन में करेगा, दस दिन में करेगा। ठीक है, तो आपसे पूछा जा रहा है in how many days can A finish the whole work alone. तो साथियों एक बात बताओ, अगर मैं ये बनाता हूँ, ठीक है, पाँच दिन तक ए काम करता है, बचा हुआ काम जो है वो कौन कर रहा है, सोलह दिन में बी कर रहा है। ठीक है, अब दूसरा साइकिल मैंने बनाया, काम तो सेम ही है, टोटल वर्क तो सेम ही है, बट यहाँ पर इसने आपको बोल दिया है कि ए जो है तीन दिन ज़्यादा काम करता है, मतलब अब वो आठ दिन तक काम कर रहा है, तो बी बी के जो रिलेटिव डेज होंगे वो कम हो जाएंगे, तो बी केवल दस दिन तक काम करेगा, दस दिन तक बी काम करेगा। तो आप मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं अगर मैं ए को एक्स्ट्रा तीन दिन दे रहा हूँ तो रिलेटिवली बी के कितने दिन कम हो रहे हैं, रिलेटिवली बी के छः दिन कम हो रहे हैं। तो यहाँ से मुझे एक चीज़ पता चल गई कि ए की जो एफिशिएंसी है ना वो बी के दो गुना है। तो बस ये चीज़ काम की थी। अब आप एक बात बताओ, अगर ए की एफिशिएंसी बी के दो गुना है और मुझे निकालने ए के डेज, ठीक है, तो आप एक बात बताओ ना कि ये सोलह दिन में जो बी ने काम किया है ये ए कितने दिन में करेगा, ए आठ दिन में करेगा। तो आठ ए तो ये हो गया और पाँच ए ये हो गया, तो साथियों टोटल काम हो गया तेरह ए। एफिशिएंसी क्या है ए, तो मैं कितना लगेगा तेरह दिन, ठीक है। और आपसे अगर बी के डेज पूछे तो छब्बीस दिन, ठीक है, इससे डबल लगेंगे बी को, तो ऑप्शन आपका बी सही आंसर है। इसको देखो आप, इसमें आपको बोला गया है कि A started the work, A ने काम को करना शुरू किया और वो छोड़ के चला जाता है दो दिन बाद, बचा हुआ काम जो है बी नौ दिन में ख़त्म करता है। अगर ए तीन दिन तक काम करता तो बी को काम बचा हुआ काम करने के लिए छः दिन लगते। आपसे पूछा जा रहा है ए अलोन कितने दिन में उसको हमको कर देगा, ठीक है। आप मेरे को एक बात बताओ, ये मैंने डिस्टेंस बनाया, साथियों यहाँ पर ए ने दो दिन तक काम किया है, दो दिन तक काम किया है, बचा हुआ काम बी ने कितने दिन में किया, नौ दिन में। काम सेम ही है दूसरे केस में। और ये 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 चीज़ फिगर ये ये बनाने की ज़रूरत नहीं है आपको बिल्कुल भी, आपको सिंपल डिफरेंस देखना है और उसको इक्वेट करना है, ठीक है। ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो अगर ए तीन दिन तक काम करता है, ठीक है, तो यहाँ पर बी को जो है कितना समय लगेगा, बी के डेज कम हो जाएंगे, छः दिन हो जाएंगे। तो यहाँ पर अगर मैं डिफरेंस देखूँ कि ए को अगर मैंने एक दिन एक्स्ट्रा चलाया या एक दिन एक्स्ट्रा काम करवाया तो बी जो है बी जो है वो तीन दिन कम काम करता है, ठीक है। तो साथियों ए की जो एफिशिएंसी हो जाएगी वो बी के तीन गुना हो जाएगी। अब आपसे पूछा क्या जा रहा है, ए के डेज पूछे जा रहे हैं ना, तो आप एक बात बताओ ना कि तीन दिन अगर नौ दिन बी काम कर रहा है तो ये जो काम होगा, ये पैच जो होगा, ये वाला, ये ए कितने दिन में कर देगा, तो ए कर देगा इसको तीन दिन में। तो तीन A plus two A five A, total काम हो गया फाइव ए। ए की एफिशिएंसी से काम कराना है पाँच दिन, ऑप्शन ए, ठीक है।
इस क्वेश्चन को देखो साथियों, इस टाइप के क्वेश्चनों में भी ये लग जाता है कि अगर ए पच्चीस परसेंट काम करता है तो बी जो है बचा हुआ काम करता है और ऐसा करने पर बीस दिन लगते हैं। अगर बी पच्चीस परसेंट काम करे और ए बचा हुआ काम करे तो ऐसा करने पर तीस दिन लगेंगे। तो आपसे पूछा पूछा जा रहा है कि टाइम बताओ कि बी अलोन उसको कितने दिन में करेगा। तो मैंने बोला ये ए है, ये बी है और यहाँ पर मैंने लिख दिया समय, टाइम या फिर समय, ठीक है। तो इसने बोला कि ए अगर पच्चीस परसेंट काम करता है ना और बी पिचहत्तर परसेंट काम करता है तो समय लग रहा है बीस दिन। और मैंने बोला अगर बी को पच्चीस परसेंट काम कराया जाए और ए को पचहत्तर परसेंट काम कराया जाए तो समय लगेगा तीस दिन, ठीक है। यहाँ से एक चीज़ तो क्लियर हो गई साथियों कि जो ए की एफिशिएंसी है वो कम है, ठीक है, क्योंकि ए से अगर जब मैं काम ज़्यादा करा रहा हूँ तो मेरे नंबर ऑफ डेज बढ़ रहे हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि बी अलोन कितने दिन में करेगा। मैंने बोला अगर बी को अगर बी को पचास परसेंट काम ज़्यादा कराया जाता है तो नंबर ऑफ डेज जो है वो दस से कम हो जाते हैं, ठीक है। तो इसने पच्चीस परसेंट तो काम कर ही लिया है ना भाई, आप इससे पचहत्तर परसेंट काम और करा दो, तो पचहत्तर परसेंट काम जब मैं और कराऊंगा तो नंबर ऑफ डेज वन फिफ्थ से कम हो रहे हैं ना, तो इसका वन फिफ्थ क्या होगा, पंद्रह दिन, तो पंद्रह दिन और कम लगेंगे। मतलब इसने सौ परसेंट काम, मतलब पूरा काम जो है बी ने कितने दिन में किया, पंद्रह दिन में। यही आपका आंसर है, ऑप्शन सी। तो साथियों ये थे आज के हमारे सवाल, उम्मीद कर रहे हैं कि आपको सवाल अच्छे लगे होंगे। और ये जो है क्वेश्चन आपका, ये जैसा कि हम हर बार करते हैं, ये आपका है क्वेश्चन ऑफ द डे. इसका आंसर ज़रूर से आपको कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है, ठीक है। साथ ही साथ आपको ये भी बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। अगर आप इनकी PDF चाहते हैं तो आपको ये हमें हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। ये हमारा चैनल है ALPHA TO BETA CLASSES, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो इन रिटर्न अगेन हम आपसे दो चीज़ें डिमांड करेंगे कि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करेंगे। आपके एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन देखने को मिलता है, हम और इस प्रकार का कंटेंट आपके सामने लाते रहते हैं। कोई भी आपका सुझाव है उसको आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर सकते हैं। तो आज के लिए साथियों इतने ही रखते हैं, जल्दी हम और भी कंटेंट के साथ आएंगे। तब तक के लिए अपने परिवारजनों के साथ रहें, खुश रहें। जय हिंद।